25 माई को महाराष्ट टीवी 24 ने जुनिकाम्टी पुलिश टेशन की हद में शोबाबाई दिवटे नामक महिला की जमीन रंजित सफेलकर और उनकी गैंग ने हडप ली है इस बात की नियूज प्रसारित की थी इस मामले में नया मुड आ गया है फिर्यादी शोबाबाई के पास से जुनिकाम्टी पुलिश टेशन के पी आई ने कोरे कागज पर दस्तकत लिये है फिर्यादी ने कहा है कि पी आई ने उसे सफेलकर का जमीन से कोई संबंदन ना होने की बात लिखना चाहा है कुख्यात रंजित सफिलकर का पारिशुनी के मौजा डुमरी कला की 10 एकर खेती जो फिर्यादी शुभवाई के नाम पर है उससे कोई सम्मन नहीं है यह लिखने के लिए जुनी कामठी पुली स्टेशन के पी आई ने कोरे कागजों पर शुभवाई के दस्तकत लिये है ऐसा रोप फिर्यादी का बेटा महेश ड्यूटे ने लगाया है दरसल मामला पारिशुनी तरसिल के मौजा डुमरी कला के 10,5 एकर जमीन को लेकर है जो रंजित सफिलकर और उसके गैंग के गिरफतारी के बाद सामने आया है रंजित सफिलकर, अजे शाहू, शेले शाहू, योगे शाहू, कालुहाटे और जगनाज शाहू ने मिलकर फिर्यादी शोभवाई का भरे बाजार से अपहरन कर जबरदस्ती जमिन का सौदा कर रजिस्ट्री लगवा लिया था जिसके बाद महिला ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करानी चाही मगर उसे कोई न्याई नहीं मिला मगर अब जब मामला दर्ज हो गया है तो पुलिस कोर एक आगजोग पर दस्तखत लेकर इस मामले में कौन सी कारवाई कर रही है या और किसे फाइदा पहुचाना चाहती है या सवाल खड़ा होता है इस मामले में फिर्यादी शोभाबाई के बेटे महेश जूटे और जूनिकामटी पूलिस टेशन की पी आई की बीच फोन पर बात हुई है क्या बात हुई है आप खुद सुनिये अरे मग सीपी साहिबानी नंबर पाटावला काय साला सीपी साहिबल बेटेल गेलते का तुम्ही प्राम ब्रेंच लिया अरे जूनिकामटी पूलिस टेशन हाउ कोनाल बेटले आज आमी ते कुनसे साहिबाई अपले राजमाने साहिब हाँ हाँ काय जाल ? हाँ आई अकटावला सीफी्यान घेलतली कोना ? याइन By吧 दोते आहिए रजिस्टरि लागेले ओना पूटो चाहिभाई न तुझे आई है वो पर मेंभाशा में भात्ताया और चाहिए क्पी तो भुटillonिशरा हैं यह काया आपलाशा लुट मेंद गिल्ये ब्राइंग कायँ से मुताया हुँ कंप ठीक एंट र ने पन इता माईट जाले ने आने तुमचे हम बयां जाले दोंत अपन अश्पून्व ने बोले ओफ अथ थे ओफो तुम्हें हो बलोबर आंगे वैंशित कि ना चब्रत यह माईटी प्रस चेंख नता तो तुमाई वेचराल लागन ना जना जना जे तुम पूली स्टेशन आजाओ कागज फार के मामला सुलजा देंगे अब सवाल है कि पी आई ने किस कानून के तहर कोरे कागजों पर साइन ली थी और किसे फाइदा पहुचाने के लिए उसने ऐसा किया था भले ही सफिल कर और उसकी गैंग जेरबंध हो मगर उसके चाहने वाले और फंटर अभी भी बाहर है जो से फाइदा पहुचाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे है पुलिस आयुक्त और उनकी टीम ने बड़ी महनत से इन भू माफिया और उसकी गैंग को गिरफतार किया है मगर इन मामलों पर ध्यान ना देने से आरोपियों को फाइदा पहुच सकता है और केस उल्टा पढ़ सकता है ऐसे में जरूरत है पुलिस महकमों के आला अधिकारियों ने इन मामलों पर ध्यान दे कर आरोपियों को गैर कानूनी तरिके से फाइदा पहुचाने वालों पर कारवाई करनी चाहिए महराष्टो टीवी 24 के लिए रिटेश बोरकर और प्रकाश शुंकलवार नाकपूर